नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम बातचीत करेंगे UGC NET Hindi unit 5 के अंतर्गत मैथिलिशरण गुप्त की लगी हुई रचना भारत-भारती के ऊपर। व्याख्या से पहले परीक्षाओं के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण तथ्यों से आप सभी का परिचय इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से होगा। और अगर आप पिछले साल के क्वेश्चन पेपर हल कर रहे होंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ से कई ऐसे प्रश्न हैं जो कि सीधे-सीधे पूछे जा चुके हैं और आगे पूछे जाने की पूरी संभावना है। वैसे तो हमने हिंदी कविता के अंतर्गत अलग-अलग रचनाकारों की कविताओं को पढ़ा है, लेकिन जब हम भारत-भारती नामक कविता को पढ़ने जा रहे हैं तो ये एक ऐसी कविता है जिसको मैथिलिशरण गुप्त ने एक उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए लिखा है। और जितनी कविताएं हमने पढ़ी, कवियों ने अपने जीवन से संबंधित जीवन संघर्ष इत्यादि को उसमें बताने का प्रयास किया, कुछ अपने कवित्व को दिखाने के लिए कविताओं को लिखे, लेकिन यहाँ पर मैथिलिशरण गुप्त ने भारत-भारती नाम की जो कविता है, जो हम काव्यशास्त्र में काव्य प्रयोजन पढ़ते हैं, उसी प्रयोजन को ध्यान में रखते हुए इस रचना को किया हुआ है। आगे जब हम विस्तार से और बातचीत करेंगे तो चीजें क्लियर होंगी। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप सभी अपने सभी कामों को निपटाते हुए बड़ी ही आत्मीयता के साथ इस वीडियो लेक्चर को देखेंगे, सुनेंगे और नोट्स बनाएंगे और अंत तक देखेंगे। तो चलते हैं, बात करते हैं। भारत-भारती कविता एक ऐसी कविता है जो कि काफी लोकप्रिय रही है। यह कविता इतनी सफल और लोकप्रिय क्यों हुई, इसका अंदाजा आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इस कथन से लगाया जा सकता है। वो लिखते हैं अपने हिंदी साहित्य का इतिहास के अंतर्गत, यद्यपि काव्य की विशिष्ट पदावली, रसात्मक चित्रण, वाग्वैचित्र्य इत्यादि का विधान इसमें न था, पर बीच में मार्मिक तथ्यों का समावेश बहुत साफ तौर और सीधी साधी भाषा में होने से यह पुस्तक स्वदेश की ममता से पूर्ण नवयुवकों को बहुत प्रिय हुई। प्रस्तुत विषय को काव्य का पूर्ण रूप न दे सकने पर भी इसने हिंदी कविता के लिए खड़ी बोली की उपयुक्तता अच्छी तरह सिद्ध कर दी। तो आप देख रहे हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भारत-भारती कविता या रचना की सफलता और लोकप्रियता का कारण ये कहा कि इसमें मार्मिक तथ्यों का समावेश है और इसकी जो भाषा है वो बहुत ही सीधी सादी है और इसमें स्वदेश की ममता से पूर्ण नवयुवकों को आकर्षित करने की एक खास विशेषता है। उन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए ही भारत-भारती जो रचना है वो काफी फेमस हुई। और आगे हम बात करेंगे कि इसका जो प्रकाशन हुआ 1912 ईस्वी, साहित्य सदन झांसी से इस रचना का प्रकाशन हुआ। 1912 वो दौर है जब हमारे देश में कई राजनीतिक सामाजिक रूप से परिवर्तन हो रहे थे। राजधानी परिवर्तन भी इसी के आसपास में हुआ, राष्ट्रगान भी इसी के आसपास में लिखा गया और महात्मा गांधी जो कि अभी भारत में वापस नहीं आए हुए थे, 1915 में वो आए, उसके पहले ही दक्षिण अफ्रीका में वो तमाम आंदोलनों में अपनी भागीदारी सक्रियता के साथ कर रहे थे और इधर स्वाधीनता आंदोलन चल रहा था। तो साहित्यकारों का, खासतौर से कवियों का क्या योगदान रहा और मैथिली शरण गुप्त जो कि महावीर प्रसाद द्विवेदी के शिष्य के तौर पर जाने जाते थे, और आप देखेंगे कि मैथिली शरण गुप्त एक ऐसे कवि हैं जिनको कोई होमवर्क दिया जाता है और वो उस होमवर्क को करते हैं। उनको कहा गया कि उर्मिला काव्य में उपेक्षित रही, मैथिली शरण गुप्त जी आप एक, एक रचना कीजिए, उन्होंने साकेत लिख दिया। उनसे कहा गया कि हिंदू समाज को ध्यान में रखते हुए उनके लिए एक उद्बोधन परक रचना की जरूरत है, आप एक रचना लिखिए, वो लिख दिए। तो मैथिली शरण गुप्त महावीर प्रसाद द्विवेदी के युग में थे और उनको अपना गुरु मानते हुए एकदम से कविताएं लिखना शुरू किए, उद्देश्य परक कविताएं वो लिखते थे। तो देख रहे हैं आप भारत भारती जिस कविता को हम पढ़ रहे हैं उसमें एक तो शब्द लगा है भारत और दूसरा है भारती, ठीक है, यानी कि भारत के बारे में पूरा इसमें विश्लेषण किया गया है, उसके अतीत, उसके वर्तमान और उसके भविष्य के बारे में चिंता की गई है। तो जैसा कि मैं बता रहा था कि प्रकाशन सन 1912 में हुआ, साहित्य सदन झांसी। ये रचना तीन खंडों में विभाजित है। यहां से सवाल पूछा जा सकता है कि भारत भारती में कुल कितने खंड हैं, तो तीन खंड हैं, अतीत, वर्तमान और भविष्य। ये रचना जैसा कि मैं बता रहा हूं, बार बार इस पर जोर दे रहा हूं कि उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए लिखी गई है, हिंदू समाज के उद्बोधन के लिए और राष्ट्रीय नवजागरण से नवयुवकों को जोड़ने के लिए यह रचना लिखी गई थी। इसकी जो भूमिका है मैथिली शरण गुप्त ने लिखा हुआ है, और जब आप देखेंगे किताब, किताब मेरे पास है यहाँ पर, तो उन्होंने भूमिका की शुरुआत की है, श्री राम ऊपर लिखा हुआ है, इस चीज को भी ध्यान में रखना है। फिर प्रस्तावना लिखा है और लिखते हैं कि प्रिय पाठकगण, आज जन्माष्टमी है, आज का दिन भारत के लिए गौरव का दिन है। आज ही हम भारतवासियों को यहां तक कहने का अवसर मिला था कि, और बातें कही गई हैं, यदा यदा ही धर्मस्य, ठीक है, इस तरीके से उन्होंने कोट किया हुआ है। फिर आगे लिखते हैं कि भला मेरे लिए इससे शुभ और कौन सा दिन होता कि मैं पुस्तक आप लोगों के सम्मुख उपस्थित करने के लिए पूर्ण करूं। तो देख रहे हैं आप कि प्रस्तावना में किस तरीके से मैथिली शरण गुप्त ने एक खास दिन को रखा हुआ है। सवाल पूछा जा सकता है कि कौन सा वो दिन है, जन्माष्टमी का दिन है, इसको ध्यान में रखिए। और कह रहे हैं कि भला मेरे लिए इससे शुभ और कौन सा दिन होता कि मैं प्रस्तुत पुस्तक आप लोगों के सम्मुख उपस्थित करने के लिए पूर्ण करूं। आगे वो लिखते हैं कि उत्साह के उद्योग नहीं हो सकता, उत्साह के बिना कोई भी उद्योग नहीं हो सकता। इसी उत्साह को, इसी मानसिक वेग को उत्तेजित करने के लिए कविता एक उत्तम साधन है। लिखने के लिए वो गद्य भी लिख सकते थे, लेकिन उत्साह बनाने के लिए, किन के लिए उत्साह? जो भी स्वाधीनता आंदोलन में भागीदारी कर रहे थे उन नवयुवकों को जोड़ने के लिए, अपने देश से जोड़ने के लिए उन्होंने मानसिक रूप से उनको प्रभावित करने के लिए, उत्तेजित करने के लिए सोचा कि कविता एक उत्तम साधन हो सकती है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये मैंने हाईलाइट किया हुआ है। प्रिय विद्यार्थियों, मुझे इस एग्जाम में नहीं बैठना है, मुझे कोई रिकॉर्ड भी नहीं बनाना है, लेकिन मुझे एक रिकॉर्ड बनाना है कि यहाँ से ज्यादा से ज्यादा बच्चे अच्छी नॉलेज लेकर, अच्छे ज्ञान को लेकर परीक्षा में उतरें और पेपर देखते ही उनके मन में यही मानसिक वेग उत्पन्न हो कि हमने जो भी पढ़ा हुआ था वो काफी प्यार करने वाले टीचर से पढ़ा हुआ था, वो अपने विषय को बहुत ही आनंद के साथ महसूस करते हुए पढ़ाता है। तो देखिए यहाँ पर मैथिली शरण गुप्त का कहना है कि कविता ही वो उत्तम साधन है जो कि किसी के अंदर उत्साह और मानसिक वेग को उत्तेजित करने में सफल हो सकती है। आगे वो लिखते हैं कि बड़े खेद की बात है कि हम लोगों के लिए हिंदी में अभी तक इस ढंग की कोई कविता पुस्तक नहीं लिखी गई जिसमें हमारी प्राचीन उन्नति और अर्वाचीन अवनति का वर्णन भी हो और भविष्य के लिए प्रोत्साहन भी। बहुत बड़ी बात यहाँ पर कही जा रही है। जिन चीजों को मैंने हाईलाइट किया हुआ है उनको तो आप विशेष तौर पर ध्यान में रखिए, इस भूमिका को भी ध्यान में रखिए। हो सकता है कि पूछा जाए कि ये किस पुस्तक से लिया गया है या फिर किसका कथन है। तो यहाँ पर मैथिली शरण गुप्त ने लिखा कि बड़े खेद की बात है, बड़े दुख की बात है कि जिस तरीके की कविता नवयुवकों को जोड़ने के लिए लिखी जानी चाहिए जिसमें हमारी प्राचीन उन्नति क्या रही, हमारा क्या प्राचीन गौरव रहा, या फिर जो हम वर्तमान में, आपको ध्यान में रखना है कि प्राचीन का जो विलोम क्या हो गया, अर्वाचीन, वर्तमान का जो अवनति है या फिर पतन है। वैसे आप देखेंगे कि हर व्यक्ति का वर्तमान ऐसे लगता है कि वो पतन की तरफ जा रहा है, उसका अतीत हमेशा स्वर्णिम होता है और भविष्य की हमेशा चिंता होती है या फिर उसके लिए मोटिवेशन की जरूरत पड़ती है। यही बात यहाँ पर मैथिली शरण गुप्त भी कह रहे हैं कि हमारी प्राचीन उन्नति क्या रही, अर्वाचीन यानी कि वर्तमान समय में जो भी अवनति है का भी वर्णन उस रचना में हो और साथ में भविष्य के लिए प्रोत्साहन भी हो, मोटिवेशन भी हो। फिर लिखते हैं कि कोई दो वर्ष हुए मैंने पूर्व दर्शन नाम की एक तुकबंदी लिखी थी। उस समय चित्त में आया था कि हो सका तो कभी इसे पल्लवित करने की चेष्टा भी करूंगा। तो ये पूरी बात मैथिली शरण गुप्त के मन की बात है। उन्होंने कहा कि दो वर्ष पूर्व जब ये लिख रहे हैं यानी कि 1910 के आसपास में उन्होंने एक पूर्व दर्शन नाम से तुकबंदी लिखी थी। तो हो सकता है सवाल पूछ लिया जाए कि भारत-भारती के पहले तुकबंदी के रूप में मैथिली शरण गुप्त ने कौन सी रचना लिखी थी? तो तुरंत आपके दिमाग में आ जाएगा कि भारत-भारती का पहले का जो नाम था वो पूर्व दर्शन के नाम से था, ठीक है। और ये किस शैली में लिखी गई? तुकबंदी में, यानी कि ऊपर की लाइन और नीचे की लाइन दोनों एक दूसरे से मिलती जुलती रही, उसी को तुकबंदी कहा जाता है या फिर तुकांत भी कहते हैं। तो पूर्व दर्शन नाम से लिखा। अब हम बात करते हैं कि जो रचना है तीन खंडों में जो बटी हुई है, इसमें अतीत खंड जो जिसमें कि 250 पद हैं, छोटे-छोटे पद हैं, तुकबंदी पर ही आधारित पद हैं। अतीत खंड में दो सौ उनचास है। आपको ध्यान में रखना इसको, हो सकता है कि किसी का मूड इधर-उधर गड़बड़ हो, जो भी पेपर सेट करने वाला है तो इस तरीके से तथ्यात्मक रूप से सवाल पूछ सकता है। तो वही विद्यार्थी बता पाएंगे जो कि इस तरीके से सूक्ष्म तरीके से अध्ययन करने वाले शिक्षक से पढ़े होंगे, वरना रिकॉर्ड तो रोज ही बनते हैं और रोज ही टूटते भी हैं। तो अतीत खंड में दो सौ उनचास है, आपके पास किताबें होंगी, किताब होगी तो आप जरूर देख लीजिएगा। इसकी शुरुआत होती है मंगलाचरण से, मंगलाचरण में शुरुआत होती है, फिर दिया गया उपक्रमणिका, फिर इसके बाद भारतवर्ष की श्रेष्ठता, हमारा उद्भव, हमारे पूर्वज, आदर्श, आर्य स्त्रियां, हमारी सभ्यता, हमारी विद्या बुद्धि, ये सब छोटे-छोटे टॉपिक दिए गए, ठीक है ना। तो हो सकता है कि ये सब टॉपिक विकल्पों में ऑप्शन में रखकर फिर सही कूट मिलान करने के लिए या फिर कुछ भी पूछा जा सकता है कि कौन सा इसमें टॉपिक है और कौन सा टॉपिक नहीं है। हमने हर एंगल से देखने की कोशिश की है। हमारी विद्या बुद्धि हो गया, हमारा साहित्य के अंतर्गत उन्होंने वेद, उपनिषद, सूत्र ग्रंथ, दर्शन और गीता का उल्लेख किया है। साथ में धर्म शास्त्र के अंतर्गत नीति, ज्योतिष, अंक गणित, रेखा गणित, सामुद्रिक और फलित ज्योतिष, भाषा और व्याकरण, वैद्यक, कवि और काव्य, इतिहास आदि के बारे में चर्चा की है। आपको ध्यान में रखना है कि ये अतीत खंड में ये सारी बातें हैं, अतीत को याद कर रहे हैं। साथ में कला कौशल के अंतर्गत शिल्प, चित्रकारी, मूर्ति निर्माण, संगीत, अभिनय इत्यादि की बात उन्होंने की हुई है। आगे है हमारी वीरता, शक्ति का उपयोग, ये सब अतीत खंड में ही है। राजत्व और शासन, फिर इसके बाद उन्होंने लिखा प्राचीन भारत की एक झलक, जिसमें भारत भूमि, भवन, जलवायु, प्रभात, दान, गोदान, होमाग्नि, ठीक है, देवालय, अतिथि सत्कार, स्त्रियां, संतान, गुरुकुल, पाठ, फीस, भिक्षा, राजा, अनिवार्य शिक्षा, चरित्र आदि पर विचार किया है। यानी प्राचीन भारत की एक झलक के अंतर्गत ये सभी पॉइंट आपको मिल जाएंगे। इसके बाद इसी में उन्होंने लिखा विचार, महत्ता, अवनति का आरंभ, यानी कि हमारे पतन का जो कारण होता है वो अतीत में ही धीरे धीरे उसका लक्षण दिखाई देना शुरू हो जाता है, जो कि वर्तमान में आके फलीभूत होता है। अवनति का आरंभ क्या हो गया? महाभारत, अनार्यों का आक्रमण, अवतार, बौद्ध काल जिसमें अशोक और गुप्त वंश का जिक्र किया है, इसके बाद जैन मत, फिर मतभेद, हिंदू धर्म के अंतर्गत उन्होंने विक्रमादित्य भोज का जिक्र किया है, फिर विकास में ह्रास कैसे हुआ, फिर मुसलमानों का प्रवेश, उसी समय जयचंद और पृथ्वीराज का क्या रोल रहा, फिर यवन राजत्व जब आया तो अत्याचार, प्रशंसा, अकबर, भाषा और कवि के बारे में चर्चा की, साथ में औरंगजेब। यहाँ पर आप देख रहे हैं अकबर एक तरफ है, दूसरे तरफ औरंगजेब का भी उल्लेख मैथिली शरण गुप्त ने भारत-भारती में किया हुआ है। इसके बाद है आत्म अभिमान, जिसमें महाराणा प्रताप सिंह, जौहर जो कि एक प्रथा है, और साथ में शिवाजी। फिर यवन राजत्व का अंत हुआ, इसके अंत के बाद ब्रिटिश राज आया, और फिर हमारी दशा, जब ब्रिटिश राज आया तो क्या दशा रही उसके बारे में पूरा उल्लेख किया गया है। यानी कि आप देखेंगे कि अतीत खंड के अंतर्गत शुरुआत से लेकर ब्रिटिश राज तक पूरी चर्चा की गई है, ठीक है ना। तो प्रारंभ से ब्रिटिश राज तक का उल्लेख उन्होंने किया है, किसमें? अतीत खंड के अंतर्गत किया हुआ है। आगे और मैं विस्तार से बात करूंगा, ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है और मैंने बहुत ही मेहनत से बनाया हुआ है। शायद ये मैटर आपको कहीं और उपलब्ध मिले। आ, मुझे इस चीज का कोई अहंकार नहीं है, लेकिन अगर आप इसको पूरा देख लेते हैं तो मुझे पूरा विश्वास है कि आप दिन भर प्रसन्नचित्त रहेंगे और रात को बहुत अच्छी नींद लेंगे, ठीक है। तो यहां तक आप देख लिए अतीत खंड में प्रारंभ से लेकर ब्रिटिश राज तक का पूरा उल्लेख किया गया है। वर्तमान खंड पढ़ेंगे तो इसमें 306 इसमें पद हैं, ठीक है। देखा जाए तो अतीत खंड का जो विस्तार है उसमें भले पदों की संख्या कम है लेकिन पेज ज्यादा है। वर्तमान खंड में 306 पद हैं, जिसकी शुरुआत होती है प्रवेश, वर्तमान भारत, प्राचीन चिन्ह, दारिद्र्य, दुर्भिक्ष, कृषि और कृषक, गोवध, व्याधियां, व्यापार, रईस, रईसों के सपूत, अविद्या, शिक्षा की व्यवस्था, साहित्य के अंतर्गत कविता, उपन्यास का जिक्र उन्होंने किया है, ठीक है। मान लीजिए विकल्प के तौर पर पूछा जा सकता है कि भारत-भारती में साहित्य के अंतर्गत किन दो विधाओं का उल्लेख किया गया है, तो कविता और उपन्यास का। इसके अतिरिक्त संगीत, सभाएं, उपदेशक, धर्म की दशा, तीर्थ और तीर्थ पंडे, इनका भी उल्लेख वर्तमान खंड में मैथिली शरण गुप्त ने किया है। इसके अतिरिक्त मंदिर और महंत, साधु संत, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, स्त्रियां, संतान, इन सभी की चर्चा की है। साथ में उस समय का जो समाज है उसमें बेजोड़ विवाह, अक्सर आपने देखा होगा बेमेल विवाह होता है, लेकिन यहाँ पर मैथिली शरण गुप्त ने एक नए शब्द का प्रयोग किया बेजोड़, ऐसा मतलब कि जो जुड़ न सके, ठीक है, तो बेजोड़ विवाह, अंध परंपरा, वर कन्या विक्रय, धनोपार्जन, मांगना खाना, दासत्व, अधिकार, अभियोग, विपत, नशेबाजी, आत्मविस्मृत, मत्सर, अनुदारता, गृह कलह, व्यभिचार, आडंबर, मतिभ्रंश, गुणों की स्थिति में दुर्गुण, अभाव, विकृत आदि का जिक्र किया है। तो ये सभी पॉइंट्स किसके अंतर्गत हैं? वर्तमान खंड के अंतर्गत है। अब बात करते हैं हम भविष्य खंड के ऊपर, जिसमें ज्यादा पद नहीं है, सिर्फ 140 पद है। वैसे जो हमारे पास किताब है उसमें लगभग 190 पेज हैं और उसको हमने कुल 16 पेजों में एक जगह सार संग्रहित कर दिया है, ताकि आप अगर भारत-भारती को विस्तार से न भी पढ़े हो तो भी इस वीडियो को देखकर आप कॉन्फिडेंस के साथ परीक्षा में जा सकते हैं। तो भविष्य खंड के अंतर्गत क्या है? उद्बोधन है। उद्बोधन के बाद ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, साधु, संत, तीर्थ, गुरु, शिक्षित नेता, कवि, नवयुवक, शिक्षा, राष्ट्र शिक्षा, स्त्री शिक्षा, समय की अनुकूलता इत्यादि पर बात की है। साथ में जब भी भविष्य की बात है तो आशा का होना बहुत ही जरूरी है। इसके बाद आदर्श, विश्वास, विश्राम और आखिर में उन्होंने लिखा शुभकामना। जैसे हम कहते हैं कि आपका भविष्य उज्जवलमय हो या फिर हार्दिक शुभकामनाएं। तो इस रचना में तीनों खंडों में अतीत, वर्तमान और भविष्य खंड में कौन-कौन से पॉइंट रहे, एक मोटे तौर पर उनकी रूपरेखा आपके मन मस्तिष्क में बैठ गई होगी। अब हम बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पेज पर जा रहे हैं जो कि परीक्षाओं के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखते हैं इसको। भारत-भारती राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त की प्रसिद्ध रचना है। इतना सब कुछ मैंने बताया, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का भी हवाला दिया, आपको बिल्कुल अब विश्वास हो गया होगा, जिसका सर्जन मैथिली शरण गुप्त ने सन 1912 ईस्वी में किया। गुप्त जी ने इस रचना का उद्देश्य यह बताया है कि वे हिंदू समाज के उद्बोधन के लिए कोई रचना लिखना चाहते थे, जिसका जिक्र हमने ऊपर भी कर दिया। वे भारत-भारती की भूमिका में लिखते हैं, श्रीमान राजा रामपाल सिंह जी ने उनसे अनुरोध किया था। ये देखिए आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि किसी भी व्यक्ति के जीवन में अगर कोई चीज नई होती है तो उसके पीछे कोई ना कोई प्रेरणा होती है, कोई ना कोई प्रेरक तत्व होता है। तो यहाँ पर भले हम भारत-भारती की वजह से मैथिली शरण गुप्त को राष्ट्रकवि के तौर पर जानते हैं, लेकिन उनको किसने प्रोत्साहित किया, उसका नाम है राजा रामपाल सिंह। इन्होंने अनुरोध किया था कि जिस प्रकार उर्दू में हाली की रचना मुसद्दस है, वैसी ही उद्बोधन परक रचना हिंदुओं के लिए की जानी चाहिए।
तो यहाँ पर देखिए एक उद्देश्य काव्य प्रयोजन के दृष्टिकोण से भारत-भारती नाम की रचना की गई है और राजा रामपाल ने मैथिली शरण गुप्त से यह निवेदन किया कि जैसे उर्दू में हाली की रचना मुसद्दस है और उद्बोधन परक है, उसी तरीके से हिंदुओं के लिए एक रचना लिखनी चाहिए। वर्तमान समय में इस पे क्वेश्चन हो सकता है, लेकिन वो दौर कुछ अलग था, 1912 का वो दौर अलग था। इसलिए आप देखेंगे कि 1916 ईस्वी में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना होती है। शायद आपको बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के टीचर्स इस चीज को कोरिलेट करके बताने में सक्षम हो कि 1912 ईस्वी में जहां हिंदुओं को ध्यान में रखते हुए भारत-भारती नाम से रचना लिखी गई, वहीं उसके चार साल बाद मदन मोहन मालवीय के नेतृत्व में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई। मैं ये कहना चाहता हूं कि ये एक दौर था जब हिंदुओं को ध्यान में रखते हुए कुछ इस तरीके से मोटिवेटिव काम किए जा रहे थे जिससे कि लोग जुड़े। यहाँ पर सांप्रदायिकता फैलाने की कोशिश नहीं की गई थी, बल्कि एक समूह को जोड़ने का प्रयास किया गया था। तो इस चीज को आपको ध्यान में रखना है, बाकी चीजें आप ध्यान में रखे ही होंगे। आगे बात करते हैं कि जब भारत-भारती नाम की रचना मैथिली शरण गुप्त लिखे, उसके पहले सन 1907 ईस्वी में उनके जो गुरु हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी, महावीर प्रसाद द्विवेदी न सिर्फ साहित्यकार थे बल्कि सरस्वती पत्रिका के माध्यम से एक संस्था का काम कर रहे थे। दोहरी तरीके की जिम्मेदारी उन्होंने निभानी शुरू कर दी थी। एक तरफ वो साहित्य को मजबूत कर रहे थे, वहीं दूसरी तरफ ऐसी रचनाएं वो ला रहे थे जो कि उपेक्षित थी, वो एक गुरु का भी काम कर रहे थे। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती में एक लेख लिखा था, कवि और कविता, जिसमें उन्होंने कहा था कि उर्दू के हाली, नजीर और आजाद जैसा कोई कवि हिंदी में भी होना चाहिए जो भारतीय समाज को उद्बुद्ध कर सके। यानी कि ये प्रयास बार-बार उस जमाने के साहित्यकारों का रहा। आपको ये दिमाग में आपके सवाल आ रहा होगा कि ये हाली, नजीर और आजाद किस तरीके के कवि रहे होंगे। जब आप इस परीक्षा को दे लेंगे तो मुझे उम्मीद है कि आप एक बार कोशिश करेंगे हाली, नजीर और आजाद को भी पढ़ने की, तभी आप समझ पाएंगे कि क्यों बार-बार इसका उल्लेख यहाँ पर किया जा रहा है। तो लोगों की कोशिश थी कि उर्दू में कुछ ऐसी रचनाएं हैं जो कि लोगों को मोटिवेट कर रही हैं, वैसे ही हिंदी में भी होनी चाहिए। भारत-भारती अपने प्रभाव में अत्यंत सफल रही जब मैथिली शरण गुप्त ने लिखा, और कहा जाता है कि इसे पढ़ने के लिए दक्षिण भारत के लोगों ने भी हिंदी सीखी। वो जमाना अलग था जब हिंदी को आ, राष्ट्र को जोड़ने वाली भाषा के रूप में देखा जा रहा था। और वर्तमान समय में भले ही स्थितियां अलग हो गई हों, लेकिन जमाना था, कुछ ऐसे रचनाकार थे जो मजबूर कर देते थे लोगों को हिंदी पढ़ने के लिए। आज तो हिंदी पढ़ने वाले ही हिंदी से दूर हो जा रहे हैं, तो फिर आप सीखने वालों की बात हम क्या करें। देखिए, एक चीज आपको यहाँ पर कोरिलेट करके जरूर ध्यान में रखना पड़ेगा कि जैसा कि हमने यहाँ पर बताया कि दक्षिण भारत के लोगों ने भी हिंदी सीखने की कोशिश की भारत-भारती की वजह से। इसी तरीके से आप हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ते हैं तो एक उपन्यास है जिसका नाम है, बल्कि यहाँ पर एक उपन्यासकार है जिनके तरफ मैं संकेत करना चाहता हूं, उनके उपन्यासों को पढ़ने के लिए लोगों ने पढ़ना शुरू किया, हिंदी पढ़ना शुरू किया, हिंदी सीखना शुरू किया। तो आप कमेंट्स कर कर बताइए कि वो कौन से उपन्यासकार रहे। हमने उनकी रचना का नाम यहाँ पर जरूर लिख दिया है, लेकिन आप कमेंट्स करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा कि आप सभी हमारी बातों को न सिर्फ सुनते हैं बल्कि उस पर अमल भी करते हैं। अब हम बात कर रहे थे कि भारत-भारती न सिर्फ हिंदी पट्टी क्षेत्रों में अपने महत्व या फिर सफलता के झंडे को गाड़ रही थी, बल्कि दक्षिण भारत के लोगों पर भी प्रभाव छोड़ रही थी। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी लिखते हैं, वह यानी भारत-भारती सोते हुओं हुओं को जगाने वाला है, भूले हुओं को ठीक राह पर लाने वाला है, निरुत्साहितों को उत्साहित करने वाला है, यह स्वदेश प्रेम उत्पन्न कर सकता है। भारत-भारती में ताकत थी कि जो भी सोया हुआ है उसको जगाने वाला है, जो भूला हुआ है उसको ठीक राह पर लाने वाला है, जो अपने जीवन से हताश निराश हो चुका है उसको भी उत्साहित करने वाला है, और जिसको अपने देश से दुराव लग रहा है उसको भी देश के प्रति प्रेम उत्पन्न कराने वाला है। ये चार यहाँ पर विशेषताएं भारत-भारती नामक रचना से जोड़कर महावीर प्रसाद द्विवेदी ने देखा हुआ है। और इस चैनल को भी आप भारत-भारती की तरह ही देखिए कि आपको ये जगाने वाला वीडियो लेक्चर है। आपको अगर आप भटक रहे हैं इधर उधर तो आपको सही रास्ते पे लाना लाने वाला है। अगर आपको लग रहा है कि आप अपने जीवन में हताश निराश हैं, परीक्षाओं को दे देकर थक चुके हैं, एक नंबर दो नंबर से आपका रुक रहा है, तो आपको ये वीडियो उत्साहित करने वाला है कि अगर हम इस तरीके से पढ़ेंगे तो जाहिर सी बात है कि परीक्षा में सफल हो जाएंगे। न सिर्फ यूजीसी नेट में बल्कि हिंदी से जुड़ी जितनी भी परीक्षाएं आप उनको सफल कर सकते हैं। बस आपको अपना वक्त देना है। प्रिय विद्यार्थियों, हमारे पास संसाधन की कमी है, लेकिन हमारे अंदर संकल्प की कमी नहीं है, मेहनत करने की कमी नहीं है। हमने जो भी कुछ अब तक अर्न किया सेंट्रल विश्वविद्यालयों से पढ़ने के बाद, वो आप सभी को देने की जरूरत है। और आप कोशिश कीजिए कि धैर्य रखते हुए, आत्मीय लगाव के साथ, प्रेम करते हुए इन वीडियो लेक्चर को देखिए। इसके अलावा मेरे पास और कोई शब्द नहीं है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर महावीर प्रसाद द्विवेदी ने भारत-भारती के बारे में सारी चीजें बता दी। उम्मीद है कि आपके मन मस्तिष्क में प्याज की छलके की तरह धीरे धीरे वो बैठते जा रहा होगा और उसकी कोमलता बढ़ती जा रही होगी। जब महावीर प्रसाद द्विवेदी लिख दिए तो हजारी प्रसाद द्विवेदी कैसे अपने को रोक सकते हैं। उन्होंने कहा कि भारत-भारती ने तत्कालीन शिक्षित जनचित्त की आशा आकांक्षा को बुभुक्षित होने से बचाया। इसने किसी बड़े आदर्श को प्रतिष्ठित तो नहीं किया, लेकिन जनचित्त को उसके प्राचीन गौरव की कहानी सुनाकर सजग व साकांक्ष बनाया। यानी कि कई बार जब व्यक्ति हतोत्साहित होता है तो उसको उसके प्राचीन गौरव की बात बताई जाती है तो उसके अंदर एक एनर्जी आती है कि हाँ तुम पढ़ने में बहुत अच्छे थे, तुम तो बहुत अच्छे नंबर लाते थे, तुम बहुत मेहनती थे, ऐसे ऐसे बताया जाएगा तो एक उसके अंदर एक एनर्जी आएगी कि हाँ मैं इस काम को कर सकता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी का यह कहना है कि जनचित्त की आशा आकांक्षा जो मर रही थी उसको जीवित करने का प्रयास भारत-भारती और मैथिली शरण गुप्त ने किया है। और अज्ञेय कहाँ पीछे रहने वाले थे, जाहिर सी बात है कि हमने अज्ञेय पर पीएचडी किया हुआ है, अज्ञेय और मुक्तिबोध पर। तो अज्ञेय पर जब मैं पढ़ रहा था तो अज्ञेय जो है मैथिली शरण गुप्त को प्यार से दद्दा कहा करते थे और अपना गुरु भी मानते थे। जिस अज्ञेय को हम पढ़ते हैं नई कविता के संदर्भ में, प्रयोगवाद के संदर्भ में, तार सप्तक के संदर्भ में, एक कवि और बहुआयामी व्यक्तित्व के धनी, धनी ये साहित्यकार थे। इन्होंने भी मैथिली शरण गुप्त की भारत-भारती नामक रचना की प्रशंसा की। वे लिखते हैं कि भारतीयता की खोज का जैसा प्रयास भारत-भारती में दिखाई देता है वैसा किसी अन्य रचना में नहीं। भारत-भारती ने जिस तरह समाज के हर वर्ग को छुआ, संवेदना के हर स्तर को झकझोरा और भावना मूलक बौद्धिक व आध्यात्मिक सभी प्रकार के सरोकारों की पुष्टि की, वह अद्वितीय है। उसके अलावा कोई रचना ये काम नहीं कर पाई। तो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि भारत-भारती नवजागरण की चेतना का काव्य है। तो उम्मीद है कि हर एंगल से हमने यहाँ पर देखने की कोशिश की है। अब हम बात करते हैं इसके विषय वस्तु को लेकर। अगर अभी तक आपने अपने धैर्य को बनाया होगा तो ये देखिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर बात बताई जा रही है। भारत-भारती जो कि तीन खंडों में है, आपके दिमाग में पहले ही हमने डाल दिया था, अतीत खंड, वर्तमान खंड और भविष्यत खंड। अतीत खंड को कहा जा सकता है कि हम कौन थे, याद किया जा सकता है हम कौन थे। ये ये क्या है, व्यापक स्तर पर इस पर चर्चा की गई है। और इस रचना में देखा जाए तो आ, मतलब कि दो बटा मतलब कि आधा से अधिक यही कवर की हुई है, ठीक है ना। वर्तमान खंड क्या हो गए हैं, यानी कि आप देख रहे हैं वर्तमान क्या हो गए हैं जो कि थोड़ा कम पेज में है। भविष्यत खंड क्या होंगे बहुत कम है, यानी कि भारत-भारती का अगर आप अतीत खंड भी पढ़कर जाते हैं तो बहुत कुछ कवर कर लेंगे। हम कौन थे याद कर रहे हैं अपने जो भी प्राचीन संस्कृति सभ्यता परंपरा रही है उसको। इसके बाद वर्तमान खंड में क्या हो गए हैं, भविष्य खंड में क्या होंगे, ये आप सभी के जीवन से भी जुड़ी हुई बातें हो सकती हैं। आपका अतीत कैसा था, आपका वर्तमान कैसा है, आपका भविष्य कैसा होगा, इन्हीं तीनों पर इस रचना को रखा है मैथिली शरण गुप्त ने। आगे है अब पंक्ति ये काफी फेमस है और लोग कहते भी हैं कि हम कौन थे, क्या हो गए हैं और क्या होंगे अभी, आओ विचारें आज मिलकर ये समस्याएं सभी। ये किसकी पंक्ति हो गई, मैथिली शरण गुप्त की, ठीक है।
अब हम बात करते हैं अतीत का विश्लेषण उन्होंने कैसे किया है। मुख्यतः अतीत खंड में कवि ने भारत के गौरवपूर्ण अतीत की सुंदर झांकियां प्रस्तुत की हैं, जिसमें उन्होंने भारत का जो विश्वस्वर्णिम अतीत था उसका जिक्र किया है। संपूर्ण देशों से अधिक किस देश का उत्कर्ष है, उसका जो ऋषि भूमि है वह कौन, भारतवर्ष है। यानी कि भारत जो कि कभी ऋषि भूमि कहा जाता था और संपूर्ण देशों में उत्कर्ष देश के रूप में देखा जाता था, यहाँ तक कि इसको सोने की चिड़िया भी कहा जाता था। तो यही सारी बातें याद करके एक अपने अंदर जो वर्तमान समय में लोग हैं, जो स्वाधीनता की लड़ाई लड़ रहे हैं, उनके अंदर जोश भरने की कोशिश कर रहे हैं। और हमने ऊपर ही बताया कि नवयुवकों में, यानी जो यूथ थे, जो आप लोगों की तरह थे, उनमें, मैं भी इतना ओल्ड नहीं हूं, जो हमारे और आप जैसे लोग थे, उनमें एक जोश भरने वाली रचना थी। संपूर्ण देशों से अधिक किस देश का उत्कर्ष है, उसका जो ऋषि भूमि है वह कौन, भारतवर्ष है। सवाल खुद से कर रहे हैं और खुद उसका यहाँ पर उत्तर भी दे रहे हैं। ये देखिए, ये अच्छा एक चीज आप देखेंगे कि भारत-भारती में कहा जाता है कि ये तुकबंदी इसमें ज्यादा दी गई है। तुकबंदी आप समझ जाएंगे, उत्कर्ष है, भारतवर्ष है, ठीक है। भारत को देवभूमि के रूप में भी जाना जाता है, इसीलिए उनको लिखना पड़ता है कि सुरलोक में भी गीत ऐसे देवगण गाते रहे हैं, धन्य भारतवर्षवासी, धन्य भारतवर्ष है, सुरलोक से भी सर्वथा उसका अधिक उत्कर्ष है। यानी जो देवता है वो भी यहीं पर निवास करना चाहते हैं और इसीलिए कहा गया है यहाँ पर कुछ देवताओं को तो हम पूजते ही हैं, कुछ आकाश में भी विराजमान है, या फिर 33 करोड़ देवताओं की कल्पना यहाँ पर की गई है। देवभूमि की जब भी चर्चा की जाती है तो मेरा हिमाचल प्रदेश कई बार जाना हुआ है, उत्तराखंड भी गया हूं, तो इन दोनों राज्यों में खासतौर से इस शब्द को मैंने कई बार देखा कि देवभूमि में आपका स्वागत है। और हमने जब कामायनी पढ़ी थी, आप लोग भले भूल सकते हैं लेकिन मैं बिल्कुल नहीं भूल सकता हूं, कामायनी में भी जो मनु है वो हमेशा इसी देवभूमि की तरफ ही भागने की कोशिश करता है। तो देखिए किस तरीके से अतीत को याद करते हुए मैथिलिशरण गुप्त भारत-भारती में चीजों को लिख रहे हैं। ज्ञान और सभ्यता का कैसे विकास हुआ था अतीत में, उसको जिक्र, उसका जिक्र करते हुए लिखते हैं कि संसार को पहले हम ही ने ज्ञान शिक्षा दान की, आचार की, व्यापार की, व्यवहार की, विज्ञान की। ये देखिए कितनी बड़ी बात कही जा रही है कि जो संसार आज अपने को विकसित मानता है, अपने को अग्रणी देशों में मानता है, हम ही ने उनको ज्ञान शिक्षा दान की थी, हमें पहले उनको शिक्षा दिए। किस चीज की शिक्षा दिए? आचार की, कैसे आचरण करना है, कैसे व्यापार करना है, कैसे व्यवहार करना है, विज्ञान की तकनीकी क्या होनी चाहिए, ये सारी चीजें उन्होंने दी। देखिए इसको आत्मीय रूप में से देखना है। अगर आप तार्किक रूप में देखेंगे तो हो सकता है कि ये कविता आपको निराशा उत्पन्न करा दे, लेकिन जोड़ कर देखना है क्योंकि सवाल परीक्षा में आ सकता है, इसलिए इसको देखना पड़ेगा। प्रेरणादायी संस्कृति के रूप में।
कहते हैं कि वे आ रही थे जो कभी अपने लिए जीते न थे, वे स्वार्थरत हो मोह की मदिरा कभी पीते न थे, दे दी जिन्होंने अस्थियां परमार्थ हित जानी जहां, शिवी हरिश्चंद्र दधीची से होते रहे दानी यहाँ। वो वो प्रेरणादायी व्यक्तित्वों का उल्लेख इसमें किया है कि हम लोग उन आर्यों की संतान हैं जो अपने लिए नहीं जीते थे, दूसरे के लिए जीते थे। वर्तमान समय में क्या ये बात कितनी सही है, इस चीज को आपको देखना है, ठीक है। वो हम उन आर्यों की संतान हैं जो अपने लिए नहीं जीते थे, दूसरे के लिए जीते थे और स्वार्थ से काम करते थे, कभी मदिरा नहीं पीते थे और अगर जरूरत पड़ी तो शिवी, हरिश्चंद्र, दधीची, इन तीनों व्यक्तित्वों का उल्लेख किया है जिन्होंने अपने अपने को संपूर्ण तरीके से न्यौछावर कर दिया। तो हमारी संस्कृति ऐसी थी। तो ऐसी बातें अगर आप सुनेंगे तो आपके मन में एक जोश तो उत्पन्न होगा ही। स्त्रियों के चरित्र का भी इसमें उल्लेख किया गया और कहा गया कि यह अनुकरणीय हो सकता है। स्त्री विमर्श के दृष्टिकोण से यहाँ पर थोड़ा सा मैथिलिशरण गुप्त कमजोर पड़ जाए, ठीक है। अब भले उन्होंने उर्मिला का वीर वर्णन लिखा है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ उन्होंने यशोधरा भी लिखा है और उसमें लिखा कि अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में दूध आंखों में पानी। इसको लेकर स्त्रियां जो पढ़ी लिखी हैं वो भड़क सी जाती हैं और स्त्री विमर्श से इन पंक्तियों को बाहर कर देती हैं कि अब वो स्थिति नहीं है। जाहिर सी बात है ये ये उस जमाने की बात कही जा रही है जब स्वाधीनता आंदोलन चल रहा था और हमारा देश जहां राजनीतिक तौर पर आजादी की लड़ाई लड़ रहा था, वहीं सामाजिक रूप से भी कैसे हम आजाद हों उनकी भी लड़ाई लड़ी जा रही थी। इसीलिए महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के बीच में विवाद भी होता रहा है, ठीक है। तो स्त्रियों के बारे में क्या मैथिलिशरण गुप्त लिखते हैं कि पूजन किया पति का स्त्रियों ने भक्तिपूर्ण विधान से, अंचल पसार प्रणाम कर फिर की विनय भगवान से, विश्वेश हम अबला जनों के बल तुम ही हो सर्वदा, पतिदेव में मति गति दृढ़ हो हमारी रति सदा। यानी जो एकदम पतिव्रता नारी हैं उनका जिक्र यहाँ पर मैथिलिशरण गुप्त ने किया है कि स्त्रियां ऐसी थीं कि वो अपने पति को ही सब कुछ मानती थी, पति परमेश्वर मानती थी, जो कि आज उतनी सच्चाई नहीं है, चीजें बदल गई हैं और बदलनी भी चाहिए। आगे अब तो अतीत का हो गया पूरा, आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं हम वर्तमान का विश्लेषण, जिसमें कहा गया कि भले हमारा अतीत जो था वो स्वर्णिम था, लेकिन परिवर्तन ही सत्य है, जिसकी चर्चा पंत ने भी किया था और यहाँ पर मैथिलिशरण गुप्त भी कर रहे हैं। लिखते हैं कि संसार में किसका समय है एक सा रहता सदा, है निस दिवस ही घूमती सर्वत्र विपदा संपदा, देखो जिधर अब बस उधर ही है उदासी छा रही, काली निराशा की निशा सब ओर से है आ रही। तो परिवर्तन की तरफ संकेत किया हुआ है। धर्मों में किस तरीके से गिरावट आई है, धर्म मतलब जो भी उस समय के धर्म थे उनमें आचरण को लेकर गिरावट की बात मैथिलिशरण गुप्त ने की है। है निष्ठुरों के हाथ से सुरमूर्तियों खंडित हुई, है निष्ठुरों के हाथ से सुरमूर्तियां खंडित हुई, बहु मंदिरों की वस्तुओं से मस्जिदें मंडित हुई, जजिया सरीखे कर लगे यह बात वही सिद्ध हुई, जो प्राप्त हो परतंत्रता में दुख थोड़ा है वही, जो हो हमारी दुर्दशा का अंत बाकी न रहा, हा क्या कहें कितना हमारा रक्त पानी सा बहा। तो कहीं ना कहीं आप देख रहे हैं कि इन्होंने उस मुस्लिम शासन के तरफ संकेत किया है कि जहां पर मंदिरों में मूर्तियों को तोड़ा जाता था और मस्जिदों को रखा जाता था और बहुत ही अत्याचारी ढंग से शासन किए जा रहे थे, ठीक है ना, जिसमें खासतौर से औरंगजेब इत्यादि का नाम आप रख सकते हैं, अकबर को थोड़ा सा इससे अलग रख सकते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि वर्तमान की चिंता करते हुए धर्म को भी यहाँ पर रखा गया कि धर्म के नाम पर किस तरीके से लोगों को परेशान किया जा रहा है, वो कोई भी धर्म हो सकता है। अच्छा, एक चीज आप देखेंगे कि ये सारी पंक्तियां ऐसी लग रही हैं मानो कि भारतेंदु हरिश्चंद्र ने लिखा हो, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने लिखा हो भारत दुर्दशा, ठीक है। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र से भी थोड़ा थोड़ा ये कुछ कुछ चीजें लिए हुए हैं, प्रभावित से लग रहे हैं। तो आप सभी को क्या ध्यान में रखना है कि अगर ये पंक्तियां आ जाएं तो भारतेंदु हरिश्चंद्र विकल्प में हो तो ये नहीं है कि आप उनको लगा दीजिए, आपको क्या लगाना है, गुप्त जी भी ऐसी पंक्तियां लिख सकते हैं। ब्रिटिश शासन का विवेचन भी किया है वर्तमान खंड में कि देते हुए भी कर्म फल हम पर हुई उसकी दया, भेजा प्रसिद्ध उदार उसने ब्रिटिश राज यहाँ नया। और क्योंकि जैसा आप जानते हैं कि जो ब्रिटिश राज आया था वो मुगल शासन के बाद ही आया हुआ था, उनके शासन में ही ये सब आकर पहले तो व्यापार करने की कोशिश की, फिर यहाँ पर उनको लगा कि शासन भी कर सकते हैं और किए भी। अंग्रेजों द्वारा आर्थिक शोषण कैसे किया जाता रहा उसका जिक्र मैथिलिशरण गुप्त ने इस रचना में की है कि जो देश कच्चा माल ही उत्पन्न करके शांत है उसका पतन एकांत है, सिद्धांत यह निर्भांत है, ठीक है। आती विदेशों से यहाँ सब वस्तुएं व्यवहार की, धन धान्य जाता है यहाँ से, यह दशा व्यापार की। आपको पंक्तियां भारतेंदु हरिश्चंद्र की आ रही होंगी कि आव हूं रोव हूं मिल भारत भाई, आहा भारत दुर्दशा देखी न जाई। और है कि अंग्रेज राज सब सुख सज भारी और पै धन विदेश चले जात यही अति ख्वारी। ये उन्हीं से मिलती जुलती पंक्तियां हैं। तो ठीक है, परीक्षा के लिए आपको ध्यान में रखना है कि भाई कौन लिख रहा है। आगे है कि जो वस्तु देखो made in England, Italy, Germany, Japan, France, America वह अन्य देशों की बनी, होकर सजीव मनुष्य हम निर्जीव से हैं हो रहे, घर में लगाकर आग अपने बेखबर हैं हैं सो रहे हैं। तो कह रहे हैं कि जो कुछ कच्चा माल तो हम तैयार कर रहे हैं और शांत हैं, तो जाहिर सी बात है कि पतन होना ही है। और जितनी भी चीजें हैं, हम लोग भी वर्तमान समय में भले राष्ट्र के प्रति सम्मान करते हैं, सारी चीजें करते हैं, लेकिन जब भी जरूरत पड़ती है तो हम विदेशी कपड़ों को पहनने में कोई कोताही नहीं बरतते हैं। तो कई बार सिद्धांत और व्यवहार में अंतर हो जाता है। तो यहाँ पर कहा कि चारों तरफ हम देख रहे हैं तो मेड इन इंग्लैंड लिखा हुआ दिख रहा है, कहीं इटली है, जर्मनी है, अनेक देशों का नाम इन्होंने लिखा हुआ है। इनको आपको ध्यान में रखना है कि मैं भी सवाल पूछा जा सकता है कि किन किन देशों का उल्लेख किया है, ठीक है। इसके बाद अंग्रेज शासन का यहाँ पर जिक्र करते हुए उनका ध्यान जाता है अकाल के तरफ। जमाना आया हुआ था अकाल भी, ठीक है, सूखा पड़ गया था। वह पेट उनका पीठ से मिलकर हुआ एक है, मानो निकलने को परस्पर हड्डियों में टेक है, निकले हुए हैं दांत बाहर, नेत्र भीतर हैं धसे, किन शुष्क आंतों में न जाने प्राण उनके हैं फंसे। तो अकाल का भी जिक्र किया गया और उस समय की जो भारत की जनता है जो भूखमरी के कगार पर है उसका उल्लेख किया गया और किस तरीके से वो सभी कुपोषण कुपोषित हो चुके हैं और कमजोर हो गए हैं, केवल हड्डियां हड्डियां ही दिखाई पड़ रही हैं। साथ में उन्होंने किसानों की दुर्दशा के बारे में भी लिखा हुआ है कि हो जाए अच्छी भी फसल पर लाभ कृषकों को कहाँ, आता महाजन के यहाँ वह अन्न सारा अंत में, अधपेट रहकर भी उन्हें है कांपना हेमंत में। और किस तरीके से किसानों की दुर्दशा है, और ये आप देखेंगे किसानों को ध्यान में रखते हुए न सिर्फ मैथिली शरण गुप्त ने लिखा बल्कि इसी के चार पांच साल बाद 1922 में, चार पांच साल में क्या मतलब दस साल बाद प्रेमाश्रम नाम से उपन्यास लिखते हैं प्रेमचंद। इसके बाद उनका मन नहीं मानता है तो 1936 में वो गोदान भी लिख देते हैं। बीच बीच में कुछ और भी किसानों से रिलेटेड उपन्यास हैं। तो कहने की कोशिश यहाँ पर यह है कि किसानों की दुर्दशा न सिर्फ युवाओं को जोड़ने की कोशिश की गई, बल्कि यहाँ पर किसानों स्त्रियों की भी चर्चा मैथिली शरण गुप्त ने किया हुआ है और कहा कि सब कुछ तो है, लेकिन जो भी कहा जाता है किसानों का जो मूल दाम है वो नहीं मिल रहा है। वो चाहे उस जमाने का शासन रहा हो चाहे वर्तमान समय में, किसानों की स्थिति हमेशा दयनीय ही रहती है। तो इस कविता की प्रासंगिकता को भी आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना पड़ेगा। फिर उनका ध्यान गया साहित्यकारों की भूमिका की तरफ कि साहित्यकारों की क्या भूमिका है। कहा जाता है कि जब जब राजनीति लड़खड़ाती है तो साहित्य ही उसको बचाने की कोशिश करता है या फिर बचाता है। तो साहित्यकारों की क्या भूमिका रही उसका उल्लेख करते हुए मैथिली शरण गुप्त लिखते हैं कि भगवान को साक्षी बनाकर यह अनुगोपासना है धन्य ऐसे कविवरों को, धन्य उनकी भावना। तो यहाँ पर तो खुश हैं कि कम से कम जो कवि हैं वो अपने देश के प्रति जो जिम्मेदारी है उसका निर्वहन करते हुए अपने कामों को कर रहे हैं। अंग्रेजों की शिक्षा नीति पर सवाल उठाया हुआ है। लिखते हैं कि वह सांप्रदायिक शिक्षा हमारे सर्वथा प्रतिकूल है, हम में हमारे देश के प्रति द्वेषमति की भूल है। यानी कि लोगों को बांटो और राज करो। जो अंग्रेजों की शिक्षा नीति रही, खासतौर से भाषा के दृष्टिकोण से, धर्म के दृष्टिकोण से, वो मैथिली शरण गुप्त के अनुसार प्रतिकूल है, हमारे अनुकूल नहीं है। तो ये तो रहा वर्तमान खंड, जिसमें उन्होंने शुरुआत से लेकर तमाम जो घटनाएं थी उनका जिक्र किया है। ठीक है, अब बात करते हैं भविष्य का विश्लेषण। अब भविष्य कहा जाता है कि गर्भ में होता है, क्या होगा क्या नहीं होगा एक हम अनुमान ही लगा सकते हैं। जैसा वर्तमान होता है उसी तरीके का भविष्य होता है। आप होने के चांसेज होते हैं। अगर आप वर्तमान में ठीक करते हैं तो भविष्य आपका ठीक होगा, और नहीं ठीक करेंगे तो खराब भी हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए, जागरण का स्वर आई करते हुए उन्होंने लिखा वर्तमान में कि हमको समय को देखकर ही नित्य चलना चाहिए, बदले हवा जब जिस तरह हमको बदलना चाहिए। कितनी बड़ी बात यहाँ पर कही जा रही है। अभी भी समय है जागने का, देख आंखें खोल के सब जग जागता है, तुझे जग कर स्वयं जय बोल के। आत्मनिर्भरता और स्वदेशी उत्पादन पर भी जोर दिया गया। अब तो उठो हे बंधुओं, निज देश की जय बोल दो, बनने लगे सब वस्तुएं, कल कारखाने खोल दो, जावे यहाँ से और कच्चा माल अब बाहर नहीं, हो मेड इन के बाद बस अब इंडिया ही सब कहीं। और ये देखेंगे आप मेड इन इंडिया, अब वर्तमान समय में एक योजना भी चली हुई थी। तो ये बात 1912 ईस्वी के आसपास में, इसीलिए कई बार साहित्यकारों को दूरदर्शी रूप में देखा जाता है और कालजयी भी कह दिया जाता है। जो बात 1912 में मैथिली शरण गुप्त सोच रहे हैं, उस बात को वर्तमान समय की जो सरकार है लागू करने की कोशिश करती रही है। कई बार सफल होती है, कई बार असफल भी होती है। तो आप देख रहे हैं कि ये कोई नई बात यहाँ पर नहीं, मेड इन इंडिया की चर्चा उस जमाने में मैथिली शरण गुप्त जैसे साहित्यकार कर रहे थे। और उन्होंने कहा कि साहित्य को भी समाज को दिशा देनी चाहिए। साहित्य न सिर्फ कोरी कल्पना हो, बल्कि समाज में किस तरीके से वो एक मार्गदर्शक की भूमिका निभा सकता है, वो करना चाहिए। उन्होंने लिखा, केवल मनोरंजन न कवि का कर्म होना चाहिए, उसमें उचित उपदेश का भी मर्म होना चाहिए। केवल मनोरंजन के दृष्टिकोण से कवि को कविता नहीं लिखनी चाहिए, कहीं ना कहीं वो अपने पूर्ववर्ती जो कालखंड है, खासतौर से रीतिकाल, उसके तरफ उन्होंने संकेत किया हुआ है। और वर्तमान समय में साहित्य, साहित्यकारों का क्या योगदान है, आप लोग उससे परिचित होंगे। क्या केवल गुटबाजी की जा रही है, बस केवल कवि, आलोचक, कहानीकार, उपन्यासकार को बनाया जा रहा है, निर्मित किया जा रहा है, या फिर वो सही मायने में हैं भी? क्योंकि आजकल प्रकाशकों, विश्वविद्यालयों में एक गठबंधन सा है कि किसको हमें आगे लाना है, किसको पीछे लाना है। Anuraj Hindi academy के Dr.Rajneesh कुमार के आर्टिकल को छापने के लिए, बुक को छापने के लिए राजकमल वाणी प्रकाशन नहीं ध्यान देंगे, लेकिन टुटपुंजिए तरीके से अगर कोई गॉडफादर की वजह से विश्वविद्यालयों में, खासतौर से दिल्ली, वाराणसी, इलाहाबाद में अपॉइंटमेंट करा लिया है तो इसकी किताबों को छापने के लिए एकदम पीछे से लगे रहते हैं। तो ये क्या है, या वर्तमान समय में बस क्या हो गया है, स्वार्थ को साधने की कोशिश की जाती रही है। तो देखिए बीच बीच में जब हम रचनाओं को पढ़ते हैं तो सिर्फ रचनाओं को यहाँ बांचने की कोशिश नहीं की जाती है, बल्कि वो रचनाएं खुद को कैसे प्रभावित करती हैं उनको भी देखने का प्रयास किया जाता है। आगे आप लोगों को खुद पता चलेगा कि हम भी सर के ही कैटेगरी में हैं, ठीक है ना, क्योंकि ज्यादातर विद्यार्थी यूजीसी नेट जेआरएफ क्वालिफाइड होंगे तो बाद में उनको नौकरी को लेकर काफी स्ट्रगल करना पड़ेगा कि तमाम फॉर्म आएंगे, अच्छे अच्छे विद्यार्थी आप देखेंगे कि कॉलेज में सड़ते हुए नजर आएंगे और वहां पढ़ाते हुए नजर आएंगे, लाख कोशिश करेंगे लेकिन वो अपने को संतुष्ट नहीं होंगे। तो खैर अब तो ऐसे ऐसे प्लेटफॉर्म आ गए हैं कि अब कोई किसी के गॉडफादर होने का मोहताज नहीं है। अगर वो कर्म करेगा, ठीक है, उसमें उचित उपदेश का मर्म होगा, तो कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक, गुजरात से लेकर कोहिमा तक के विद्यार्थी अपने समय को देने के लिए न्योछावर तैयार हो जाएंगे और कुछ भी करने को तैयार हो सकते हैं। तो समय बदल रहा है, इसीलिए हमने परिवर्तन इस सत्य को वास्तविक मान लिया है और आप सभी से जुड़ने का प्रयास लगातार हम करते रहते हैं। कमेंट्स कीजिएगा कि ये आत्मीयता किस तरीके की है। हम नहीं इस विषय को पढ़ाते हैं, बल्कि हम प्यार करते हुए पढ़ाने की कोशिश करते हैं और जीने की कोशिश करते हैं। आगे इसमें देखिए राष्ट्रभाषा के विकास की बात भी उन्होंने की, क्योंकि वो दौर था। आज जिस दौर में हम बात कर रहे हैं 2024 में, ये राष्ट्रभाषा उस तरीके कोई मुद्दा नहीं है, लेकिन जब 1912 की बात की जाएगी तो वो उस समय राष्ट्रभाषा मुद्दे के तौर पर थी। है राष्ट्रभाषा भी अभी तक देश की कोई नहीं, मैथिलिशरण गुप्त लिख कर ही चले गए हैं, है राष्ट्रभाषा भी अभी तक देश की कोई नहीं, हम निज विचार जान सकें जिसमें परस्पर सब कहें। कोई ऐसी भाषा होनी चाहिए जिसके माध्यम से हम अपने विचारों का आदान प्रदान कर सकते हैं। अभी तक आप देखेंगे जब भी 14 सितंबर आएगा तो ढेर सारे विश्वविद्यालय महाविद्यालयों के टीचर्स या स्टूडेंट्स आपस में बातचीत करते हुए नजर आएंगे कि आप बताइए, खासतौर से दूसरे विषयों के, कि हिंदी राजभाषा है कि राष्ट्रभाषा। उस दिन हिंदी पढ़ाने और पढ़ाने वालों के पीछे ऐसे लोग दौड़ते हैं मानो कि मॉब लिंचिंग कर देंगे, कहीं कहीं उनको कहीं घायल तो नहीं कर देंगे। इस तरीके से मानो राष्ट्रभाषा या हिंदी को बचाने का जिम्मा हम ही लोगों ने लिया है। ऐसी कोई बात नहीं है, हम लोगों ठीक वैसे ही हैं जैसे अन्य विषय हैं या फिर जॉब है, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि हमारी ये जिम्मेदारी, हाँ थोड़ा सा लगाव होता है और विशेषज्ञता होती है। तो राष्ट्रभाषा राष्ट्र राजभाषा को लेकर बड़ा डिफरेंस होता है, लेकिन आप लोगों को बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। मैं एमए के विद्यार्थियों को जब अपने कॉलेज में पढ़ाता हूं तो मैं बताता हूं कि राजभाषा जो कि सरकारी कामकाजों में प्रयुक्त होती है, जाहिर सी बात है कि इसको संविधान में दर्जा दी, दिया गया है कि 343 से लेकर 351 के बीच में। और जब राष्ट्रभाषा की बात की जाती है तो कहा जाता है कि ऐसी भाषा जो बहुसंख्यक लोगों द्वारा बोली जाती हो वो राष्ट्रभाषा होगी। तो अगर आप ध्यान दौड़ाएंगे तो उसमें हिंदी उन तमाम भाषा और बोलियों में है जिस, जिसको कि ज्यादा लोग बोलते हैं। तो जाहिर सी बात है कि पहले नंबर पर यही है। अभी तक इसका उल्लेख बहुत जगहों पर नहीं किया गया है राष्ट्रभाषा को लेकर, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं कि इन तीनों खंडों को पढ़ने के बाद गुप्त जी की भारत-भारती जो है उसकी जो शैली है वो इतिवृत्तात्मक है, अभिधात्मक है और गद्यात्मक। इन तीनों विशेषताओं को बिल्कुल ध्यान में रखिए, क्योंकि गुप्त जी का संबंध किससे है? द्विवेदी युग से है। तो द्विवेदी युग की एक खास विशेषता रही है इतिवृत्तात्मकता और अभिधात्मक, मतलब सपाट बयानी, मतलब सीधे सीधे वो अपनी बात को कह रहे हैं। इसके लिए आपको किसी टीचर, किसी गाइड या किसी डिक्शनरी की जरूरत नहीं है। कुछ शब्द हैं जिनके बारे में मैं नीचे बात करूंगा, प्राय सवालों के रूप में आ चुके हैं परीक्षाओं में, लेकिन और सामान्य तौर पर देखेंगे तो इस कविता को आप आराम से बैठ के पढ़ सकते हैं और समझ भी सकते हैं। इन तीनों शैलियों को बिल्कुल ध्यान में रखिए। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने मैथिली शरण गुप्त का मूल्यांकन करते हुए हिंदी साहित्य का इतिहास में लिखा कि गुप्त जी की कविताओं के भीतर तीन अवस्थाएं लक्षित होती हैं। प्रथम अवस्था भाषा की सफाई की है, जिसमें खड़ी बोली के पद्यों की कोमल रचना हमारे सामने आती है। भारत-भारती इस अवस्था की रचना का उदाहरण है। ये रचनाएं काव्य प्रेमियों को कुछ गद्यवत, रूखी व इतिवृत्तात्मक लगती थी। इसमें सरस व कोमल पदावली की कमी भी खटकती थी। बात यह है कि यह खड़ी बोली के परिमार्जन का काल था। देखिए, मैथिली शरण गुप्त ने बता दिया कि ये महावीर प्रसाद द्विवेदी के युग का काल था, जिसमें, जिसको कि सुधार काल भी कहा जा सकता है। और ये निर्णय लिया गया कि कविता को भी और गद्य की भी जो भाषा होनी चाहिए एक होनी चाहिए, खड़ी बोली होनी, यानी कि गद्य और पद्य की भाषा खड़ी बोली होनी चाहिए। तो शुरुआती का दौर है तो हो सकता है कि कुछ शब्द इसमें रूखेपन को गद्यवत और इतिवृत्तात्मक लग सकते हैं, ठीक है। दूसरी अवस्था का जिक्र उन्होंने किया कि भारत-भारती और वैतालिक के बीच की जो रचना की गई है वो दूसरी अवस्था में है। तीसरी अवस्था है साकेत और यशोधरा के बीच की रचनाएं जो कि प्रगीत, मुक्तक और लाक्षणिक शैली में लिखी गई हैं। क्योंकि आप देखेंगे साकेत और यशोधरा का जो कालखंड है वो कहीं न कहीं छायावाद के कालखंड से जुड़ा हुआ है, और छायावाद की खास विशेषता क्या है? लाक्षणिक शैली। तो इस तरीके से जोड़कर आपको देखना है, आप कितना किसी का नोट्स खरीदेंगे, कितना पढ़ेंगे, ऐसे जोड़कर देखेंगे। बच्चे कहते हैं कि सर आप अपने पीडीएफ दे दीजिए, शायद मैं पीडीएफ देता तो ये ज्ञान क्या होता, अधूरा होता। तो अपने कीमती समय को निकाल कर आप जरूर यहाँ पर वक्त दीजिए, आपको बहुत ही आनंद आएगा और मजा आएगा। तो लाक्षणिक शैली का प्रयोग उन्होंने किया, यानी कि मैथिली शरण गुप्त ने भी परिवर्तन किया अपने काव्य रचना कर्म में। इसके काव्य रूप में, यानी कि भारत-भारती के काव्य रूप के संबंध में उद्बोधन काव्य शब्द प्रचलित हो गया, क्योंकि यह हाली के मुसद्दस की शैली पर रचा गया। सवाल पूछा जा सकता है कि कौन सी रचना मुसद्दस शैली पर लिखी गई है या फिर हाली से प्रभावित होकर लिखी गई है, तो उसका नाम है भारत-भारती। और मैंने पहले ही बता दिया कि तुक का अत्यधिक आग्रह दिखता है, और मैथिली शरण गुप्त ने खुद ही अपनी कविताओं को कहीं-कहीं तुकबंदी कहा हुआ है।
और मैथिलिशरण गुप्त का जो प्रिय छंद था उसका नाम है हरिगीतिका, और ये भी छंद इनकी सभी रचनाओं में दिखाई पड़ता है। तो इस तरीके से हमने भारत-भारती के तीनों खंडों का सार संक्षेप प्रस्तुत किया। उम्मीद है कि आप सभी को ये हमारा प्रयास अच्छा लगा होगा। अब हम बात करते हैं एकदम से मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो विद्यार्थी अभी तक बने होंगे उनके लिए ये बहुत ही रामबाण तरीके का मैं मैटर यहाँ पर दे रहा हूँ। ठीक है, ये मैटर कोई तभी दे सकता है जब भारत-भारती को लाइन बाय लाइन और परीक्षार्थी के दृष्टिकोण से पढ़ेगा। यहाँ पर देखिए पंक्तियां की तरफ दी गई हैं और उसमें रेखांकित कुछ शब्द हैं, उन शब्दों का अर्थ आप पुराने क्वेश्चन पेपर को देखेंगे यूजीसी नेट का तो कुछ प्रश्न यहाँ से आपको दिखेंगे। ठीक है, थी धन्य सावित्री, सुकन्या और अंशुमति, यही। अब इसमें अंशुमति क्या है? अंशुमति सुव्रत की स्त्री का नाम था। ठीक है, सवाल पूछा जा सकता है पंक्ति देकर और पूछा जाएगा कि अंशुमति का मतलब क्या है, तो तीन चार विकल्प बन जाएंगे और उसमें रहेगा सुव्रत की स्त्री। फिर है वह भी सती के तेज सम्मुख रह गया निष्प्रभ निरा। इसमें निरा का मतलब क्या है? निरा का मतलब निरोग। हाँ, व्याध भी वेदांत के सिद्धांत, इसमें सिद्धांत क्या है? वो है व्याध या गीता, गीता का जो सिद्धांत है। और शुरुआत में देखेंगे आप, जब आप अतीत खंड की मंगलाचरण को पढ़ेंगे उसके, तो उसमें सीता पते सीता पते गीता मते गीता मते इस तरीके से दिया हुआ है। ठीक है, तो उस सिद्धांत के तरफ संकेत किया जा रहा है। जिनके विपक्षी राजकुल की भी इतिश्री हो गई, यानी समाप्ति हो गई। कहकर कहानी ही जड़ों को पूर्ण पंडित कर दिया। पूर्ण पंडित कर दिया मतलब अमर शक्ति नामक राजा का जिक्र यहां पर किया गया है। भर जाए मुख तुरीण सा, पर बात क्या जो वह मरे। ये देखिए आ चुका है प्रीवियस ईयर में ये। ठीक है, एकलव्य के लिए बात कही गई है। भूपाल भी पथ छोड़कर उन पर दिखाते भक्ति हैं, यह है वशिष्ठ के बारे में। विख्यात वे जौहर यहाँ के आज भी हैं लोक में। जौहर स्त्री का सतीत्व, जो कि अब धीरे धीरे आप क्या मतलब खत्म ही हो चुका है। ठीक है, लेकिन उस जमाने में जौहर को एक बड़ा ही साहसिक कदम माना जाता था। सारे जगत में पराविद्या प्रमुखता पाएगी। पराविद्या क्या है? अविनाशी ब्रह्म के लिए प्रयुक्त किया गया है। और ये जो तथ्य यहाँ पर ये परीक्षा में पूछा जा चुका है, आप पिछले साल के क्वेश्चन पेपर को देखेंगे। जो देखन उनको हुए बीते अन्यों को अब्द है, अब्द मतलब वर्ष के लिए प्रयोग किया गया है। भारत पढ़ो देवर्षि ने है क्या युधिष्ठिर से कहा, मतलब सभा पर्व के लिए बात कही गई है। होकर रसा यह निरसा अब हो गई है कर्कशा, यहाँ पर रसा शब्द के लिए प्रयोग किया गया है पृथ्वी के लिए। यदि शुल्क आदि न दे सको तो मूर्ख रहकर ही मरो। शुल्क मतलब यहाँ पर फीस के लिए, ये तो आप बता देंगे। और नीचे के जो कथन है बड़े इंपॉर्टेंट है, मैं इसलिए जोड़ा हूं कि मैं भी आगे के एग्जाम में आपको देखने को मिल सकते हैं। है कि शुल्क यह दीन देश अध पतन का बन गया अनर्थ। अनर्थ का मतलब होता है रंग स्थल। विद्या मधुर सहकार करती सर्वथा कटु निम्ब को। सहकार का मतलब है आम। तो ये पंक्तियां दी जा सकती हैं और फिर विकल्पों में पूछा जा सकता है कि इनका अर्थ क्या है। तो जो विद्यार्थी यहाँ पढ़े होंगे वो इन अर्थों को आराम से बता देंगे और जो नहीं पढ़े होंगे वो एग्जाम के बाद कमेंट करेंगे कि इसका अर्थ क्या है या फिर खोजेंगे कि किस किताब में से पूछा गया है, जबकि वो किताब खुद उनके पास होगी। इसीलिए प्रिय विद्यार्थियों में किसी के नोट्स या किताब के बारे में बहुत ज़्यादा जिक्र नहीं करता हूं, क्योंकि मेरा मानना है कि, कि नोट्स और कोई भी गाइड वो अधूरे ही होते हैं। कोशिश कीजिए कि आप टेक्स्ट को पढ़िए और परीक्षार्थी के दृष्टिकोण से पढ़िए। हमने भी जो यहाँ पर प्रस्तुत किया है 95% मैं कह सकता हूं कि ये कंप्लीट है। 5% का तो अवकाश देना ही पड़ेगा और उतना अवकाश बचा के ही रखते हैं ताकि भूख लगातार बनी रहे। जब भूख ही शांत हो जाएगी तो फिर पढ़ने का मतलब कुछ नहीं है। तो उम्मीद है कि आप भारत-भारती से अच्छे से परिचित हो गए होंगे और पूरी कहानी और पूरे तथ्य आपके मन मस्तिष्क में बैठ गए होंगे। तो आप सभी के कमेंट्स का इंतजार रहेगा और मैं गुजारिश करूंगा कि इस चैनल को आप सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स जितना से ज़्यादा कीजिए और लाइक भी कीजिए और अपने दोस्तों को बताइए भी इसके बारे में। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।